आप सभी का Duaa classes पर स्वागत है। आज हम आकलन नंबर पाँच, जो कि पेज नंबर 110 पर है, उसको हल करेंगे। दोस्तों हल करते हैं आकलन नंबर पाँच। तिलियों से निम्न प्रतिरूप बनाने पर पंद्रहवें पद में कुल कितनी तिलियों की आवश्यकता होगी? यानी दोस्तों हमें यहाँ कुल पंद्रह पद यानी पंद्रह बार एन लिखना है, तो उसमें कुल कितने तिलियों की आवश्यकता होगी? यदि एक में तीन है तो पंद्रह में पैंतालीस तिलियों की। इसी प्रकार इस आकृति में भी कुल पैंतालीस तिलियों की आवश्यकता होगी। नेक्स्ट त्रिभुज में भी पैंतालीस तिलियों की आवश्यकता होगी। और दोस्तों इसी प्रकार पंद्रह जेड बनाने के लिए हमें कुल पैंतालीस तिलियों की आवश्यकता होगी। नेक्स्ट सवाल हल करते हैं। दो नंबर, तालिका को पूरा करें। दोस्तों मैं एक तालिका दे रखी है, वर्गों की संख्या एक, यानी एक वर्ग बनाएंगे तो हमें कुल चार तिलियों की आवश्यकता होगी। तो दो वर्ग बनाने के लिए दोस्तों में सात तिलियों की आवश्यकता होगी और तीन वर्ग बनाने के लिए दस तिलियों की आवश्यकता होगी। दोस्तों यहाँ तीन वर्ग बने हुए हैं तो इसमें दस तिलियाँ लगी हुई है। और पांच वर्ग बनाने के लिए सोलह तिलियों की आवश्यकता होगी। बारह वर्ग के लिए सैंतीस तिलियों की आवश्यकता होगी और पंद्रह वर्ग बनाने के लिए छियालीस तिलियों की आवश्यकता होगी। जो कि दोस्तों इसका जो नियम बन जाएगा तीन एन प्लस एक। अब दोस्तों हम तीन नंबर सवाल को हल करते हैं। सी का अगला प्रतिरूप बनाने के लिए आवश्यक तिलियों की संख्या बताएं। तो दोस्तों मैं यहाँ सी की संख्या यानी जो मैं यहाँ संख्या दे रखी है या जो आकृति दे रखी है उसमें एक में तीन तिलियाँ लग रही है, तो दो में छः, तीन में नौ, नौ में बारह, बारह में पंद्रह, पंद्रह में अठारह। दोस्तों इसका नियम बन जाएगा थ्री एन या तीन एन। नेक्स्ट चार नंबर हम हल करते हैं। निम्नलिखित बीजीय व्यंजकों के लिए कथन लिखें। तो दोस्तों यहाँ लिखा हुआ है जेड बटा दो, यानी हम लिख सकते हैं पेन का मूल्य पेंसिल के मूल्य का आधा है। तो यहाँ दोस्तों जो जेड बराबर पेंसिल हो जाएगी, या जो यहाँ जो जेड का जो मूल्य है वो पेंसिल का मूल्य है। दो नेक्स्ट हल करते हैं पी माइनस एक बटा दो। तो दोस्तों हम यहाँ लिख सकते हैं सेब का मूल्य अमरूद के मूल्य से एक बटा दो कम है, यानी अमरूद का जो रेट है वो पी बराबर होगा। नेक्स्ट है एक्स प्लस दो एक्स। तो दोस्तों यहाँ लिखेंगे राहुल की उम्र उसके बेटे की उम्र से दो गुनी अधिक है, दो गुनी अधिक है, तो हम यहाँ लिख देंगे।
पाँच नंबर सवाल को हल करते हैं। मोहन की आयु पीटर की आयु से छः वर्ष कम है। यदि मोहन की आयु एक्स वर्ष है हो तो पीटर की आयु क्या होगी? तो दोस्तों यहाँ पीटर की आयु हो जाएगी एक्स प्लस छः वर्ष के बराबर हो जाएगी। दोस्तों आज हमने आकलन नंबर पाँच जो कि पेज नंबर 110 पर था उसको हल किया है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए कार्यपत्रक के साथ।